नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं फर्स्ट ऑफ मई 2023 के बारे में। 1 मई 2023 का ये दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कौन सी वैदिक रेमेडीज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहेंगी, साथ ही साथ क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, आज के दिन में क्या है गोल्डन विश टाइम, कौन सा करना है आपको वास्तु का उपाय, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो आप सभी को मई के इस महीने की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मई 2023 और साथ ही साथ सोमवार का ये दिन बहुत ही ज़्यादा एक अच्छा कॉम्बिनेशन यहाँ पर बनाता है। तो डेफिनेटली ये महीना बहुत कुछ लेकर के आप सभी के लिए आ रहा है। मई के महीने की 12 राशियों की वीडियोस मैंने ऑलरेडी बना दिए हैं। अगर आप सभी ने अब तक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ प्लेलिस्ट पर जाइएगा और वहाँ पे सारी राशियों की वीडियोस हैं, उन्हें अपने राशि के हिसाब से ज़रूर देख लीजिएगा और अपने मई के महीने को पूरी तरह से प्लान कर लीजिएगा कि कहाँ पर अच्छा और कहाँ पर ख़राब है और किस किस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं कि मई के महीने का पहला दिन आप सभी के लिए कैसा जाता हुआ दिखाई देता है। देखिए, सोमवार का दिन रहेगा, सप्ताह की शुरुआत रहेगी। डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल के साथ यहाँ पर दिन और महीना शुरू होता हुआ दिखाई देता है। मतलब कि बहुत ज़्यादा मेहनत है, बहुत ज़्यादा एफर्ट है और एफर्ट के बाद रिजल्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं, बट कहीं ना कहीं संघर्ष और स्ट्रगल थोड़ा सा ज़्यादा दिखाई देता है। तो पहले ही दिन में कहीं ना कहीं आप सभी को बहुत हद तक बैलेंस कर कर चलने की ज़रूरत है। किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा दिमाग में ना रखें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग, किसी चीज़ को लेकर के परेशान रहना, हेडेक होना, माइग्रेन होना, मानसिक अशांति होना, ये बिल्कुल स्वाभाविक दिखाई देती है। इसी वजह से आज आप थोड़ा सा अपने आप को स्ट्रेस में महसूस कर सकते हैं। चीज़ें सामने होने के बावजूद भी आप उतना परेशान होते हुए दिखेंगे कि आपको उसकी खुशी महसूस नहीं होगी। सॉल्यूशन सामने होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं आप उसकी तरफ ध्यान नहीं दे पाएंगे, इस तरह के रास्ते दिखाई देते हैं। इस वजह से आज के दिन में मैं ज़रूर कहूँगा कि कोशिश करें कि प्लस और माइनस, पॉजिटिव और नेगेटिव का बैलेंस बनाकर चलें। और पिछले महीने क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसको सोच करके ज़्यादा परेशान ना हो। इस महीने को कैसे अच्छा बनाना है इसके बारे में सोचना और समझना शुरू करें, क्योंकि ये महीना एक तरह से लाइफ चेंजिंग महीना शुरू होने वाला है और दिन की शुरुआत, दिन का समय और सोमवार का ये दिन कुछ इसी तरह के इंडिकेशंस को यहाँ पर इंडिकेट करता हुआ नजर आ रहा है।
यहीं पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा ये आप सभी के लिए कार्य क्षेत्र मतलब कि वर्क प्रोफाइल के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। काम का बोझ बढ़ेगा, काम का स्ट्रेस थोड़ा सा बढ़ेगा, बट काम में रिजल्ट भी बहुत अच्छे आते हुए दिखाई देते हैं। किसी तरह की ट्रैवल अपॉर्चुनिटीज़ अगर आपको मिल जाती है आज तो उसको ज़रूर ले लीजिएगा। कहीं बाहर जाने का मौका मिलता है, कोई ऑफ़र आता है तो उसे ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि ये ऑफ़र, ये मौका आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शानदार रहेगा और बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। बच्चों को आज थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। बच्चों को लेकर के कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ को लेकर के परेशानियां देखने को मिल सकती है। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। सो थोड़ा सा यहाँ पर बैलेंस करके चलना ज़रूरी है। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा, इस दिन में रिलेशनशिप में भी कहीं ना कहीं थोड़े से उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। आप अपने पार्टनर को पूरी तरह से टाइम ना दे पाए तो ये भी कहीं ना कहीं यहाँ पर पॉसिबल दिखाई देता है। सो थोड़ा सा रिलेशनशिप में बैलेंस करके चलना ज़रूरी है। अब चलिए बात कर लेते हैं कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज़ हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहेंगी। देखिए, दिन में जैसे मैंने कहा मानसिक अशांति बहुत ज़्यादा है। अब अपने जीवन से, अपने इस दिन से मानसिक अशांति अगर आप भी दूर करना चाहते हैं और अपने आप को बैलेंस करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो एक बहुत छोटा सा बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट उपाय मैं आपको बता देता हूँ, ये आप कर लीजिएगा। पहली चीज़, जब भी आप सुबह उठते हैं, उठने के बाद स्नान करने के बाद आप सूर्यदेव को जल ज़रूर चढ़ाइएगा और सूर्यदेव के साथ साथ अगर घर के आसपास शिव मंदिर है तो शिव जी को भी आप जल ज़रूर अर्पित करिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब क्या करना है, जल में तांबे का पात्र लेना है, बट तांबे का पात्र अगर आप लेते हैं तो इसमें आप कच्चा दूध मत मिलाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगर आप स्टील का पात्र लेते हैं तो उसमें आप कच्चा दूध मिला सकते हैं। आपको क्या करना है, जल लेना है, उसमें अगर कच्चा दूध मिलाते हैं तो स्टील का बर्तन, कच्चा दूध नहीं मिलाते हैं तो तांबे का बर्तन, हल्के से चावल के दाने, हल्का सा कुमकुम और एक चांदी का आभूषण, कोई भी आप चांदी, थोड़ा चांदी का सिक्का भी डाल दीजिए, चांदी की अंगूठी डाल दीजिए। उसके बाद उस जल को आप सूर्यदेव को और भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर दीजिएगा और उसके बाद वो चांदी का आभूषण साफ पानी से धो करके अपने पास वापस से ले लीजिएगा। ये छोटा सा उपाय है बट बहुत ज़्यादा पावरफुल उपाय है। जब आप जल चढ़ा रहे होंगे तो अपने मन को बिल्कुल शांत रखिएगा और अपने इष्ट को याद करिएगा, ओम नमः शिवाय का जाप करें, ओम सूर्य देवाय का जाप करें और जल अर्पित करिएगा। यह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ ही साथ आप सभी को क्या करना है, सुबह उठने के तुरंत बाद और रात को सोने से ठीक पहले, बेड में जाने से पहले और बेड से उतरने के बाद आपको क्या करना है, अपने हाथ और पैर को ज़रूर वॉश करिएगा। मतलब कि आप सभी क्या करेंगे, सोमवार की सुबह सुबह जैसे ही बेड से उतरेंगे, अगर आप नहाते नहीं हैं डायरेक्ट, चाय कॉफ़ी पहले पीते हैं उसके बाद नहाते हैं, लंबा प्रोसेस है आपका, तो आप क्या करेंगे, उठते ही आप सबसे पहले तो अपने दोनों हाथों को और दोनों पैरों को अच्छे से धो दीजिएगा। उसके बाद आप जो भी आपका रूटीन है वो आप शुरू करें।
रात को सोने से ठीक पहले आप क्या करेंगे, वापस से दोनों हाथों को और दोनों पैरों को धो दीजिएगा, उसके बाद ही आप बेड पे जाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो ये छोटा सा उपाय है, ये भी कर लीजिएगा, इससे भी बहुत अच्छी नींद आएगी, मानसिक अशांति जो है वो दूर होंगी और ख़ासकर अगर आप डिप्रेशन के पेशेंट हैं तो ये उपाय आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होने वाला है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वैदिक नंबर के बारे में, एक एंजल नंबर के बारे में, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शानदार रहेगा। आज का नंबर है आपका 9813। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है और ये नंबर भी आपको कहीं ना कहीं बैलेंस करता हुआ नजर आएगा। बट ये नंबर थोड़ा सा अग्रेशन और थोड़ा सा एनर्जी देने का काम भी करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। सो जब भी आप इस नंबर को रिकॉल करते हैं, मेक श्योर कि आप पीसफुल माइंड से इस नंबर को रिकॉल करें और पॉजिटिव चीज़ों के लिए ही इस नंबर को रिकॉल करें, इस बात का ध्यान रखिएगा। आज का अफर्मेशन भी आपके लिए काफ़ी शानदार है। I will get through everything और एनीथिंग, ये आपको बोलना है। I will get through anything और एवरीथिंग, जो भी आपको सही लगे आप उसमें बोल सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, ताकि आप सभी की परेशानियां आपसे दूर हों और आप सभी मुसीबतों से बाहर निकल के आएँ। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के गोल्डन विश टाइम के बारे में। आज का जो गोल्डन विश टाइम रहेगा ये आपके लिए दोपहर का समय रहेगा, तीन बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के चार बजे तक का समय काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट समय है, काफ़ी पॉजिटिव समय है। इस समय में अगर आप कोई भी कार्य करते हैं तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के राशि, नेम और नंबर के बारे में कि कौन सी राशि, कौन सा नंबर और कौन सा नाम आज फायदे में रहेगा। राशि में यहाँ पर बात कर लें हम तो राशियों में मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि और मीन राशि के लिए समय अच्छा है। नंबर में बात कर लें तो नंबर एक, नंबर चार, नंबर पाँच और नंबर सात के लिए समय काफ़ी शानदार दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में देख लिया जाए तो अल्फ़ाबेट्स में A, C, D, H, M, L, P, Q और जेड आप सभी के लिए दिन काफ़ी शानदार दिखाई देता है। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएँ। आने वाला साल संघर्ष लेकर के आ रहा है। आने वाले साल में मेहनत काफ़ी ज़्यादा करनी है। बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद ही आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ आप सभी को रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा संभाल कर चलने की ज़रूरत है। जॉब चेंज करने की गलती ना करें, इस बात का ध्यान रखिएगा। और गाड़ी चलाते समय थोड़ा सा सावधानी ज़रूर रखिएगा ताकि आपको किसी भी तरह की चोट खरोच ना लगे। अब चलिए बात कर लेते हैं घर के वास्तु के बारे में। घर के वास्तु में क्या ऐसी चीज़ कर ली जाए कि घर में भी सुख शांति का वास हो जाए।
जिस पानी से घर की साफ़ सफाई करते हैं उस पानी में हल्का सा कच्चा दूध मिला दीजिएगा और उसके बाद घर को क्लीन करिएगा, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में घर के मिरर्स सारे दाग रहित होने चाहिए, मतलब कि सारे के सारे मिरर्स क्लीन होने चाहिए, किसी भी ग्लास पर या किसी भी मिरर पर। ग्लास और मिरर दो अलग हैं, ध्यान रखिएगा। तो घर के किसी भी ग्लास पर और घर के किसी भी मिरर पर गंदगी ना हो और मिट्टी ना जमी हो, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। छोटा सा उपाय है, करके देखिएगा, इससे घर में एक पॉजिटिविटी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं कि आज का ये दिन आपके लिए शानदार जाएगा और बहुत अच्छे से इस दिन को आप इंजॉय करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।